हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and last two decades से I am practising as a consulting physician in South Delhi Chhatarpur. तो आज हम बात करेंगे height के बारे में कि height कब बढ़ती है, कितनी बढ़ती है, क्यों नहीं बढ़ती है, क्या हम उसके लिए कर सकते हैं। तो हम पूरी जो आपकी क्वेरीज़ हैं उसको कोशिश करेंगे कि इसमें कवर करें। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, आई कैन वेल हिट करिए और video को पूरा देखिए, video को समझने की कोशिश करिए। आ, पहला हमारा एक video था, बहुत सारे लोग video पूरा नहीं देखते हैं, जो video में चीज़ें बताई हैं वही क्वेश्चन वो रिपीट करते रहते हैं और सोशल मीडिया पे लगातार वो क्वेश्चन वो पुट करते हैं। तो प्लीज़ video को पूरा देखिए, आपकी जो क्वेरीज़ है वो आपको मिल जाएगी। और हमारे चैनल पे एक डॉक्टर से सवाल सीरीज़ है, वो भी आप देख सकते हैं, आपकी जो कुछ क्वेरीज़ हैं वो वहाँ पे भी कवर होंगी, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है कि एक सवाल का जवाब बार बार रिपीटेडली दिया जाए, वो संभव नहीं हो पाता है। तो उसके लिए I am sorry. तो video को आप देखिए और आप height के बारे में जो भी आपकी जुड़ी हुई क्वेरीज़ हैं वो सब आपको आंसर मिलेंगे उसके। देखो, height के को लेके तीन चीज़ें हैं कॉमनली। पहली बात है कि height का बढ़ना हार्मोन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं उसके लिए। हार्मोन्स में जो मेजर हार्मोन्स हैं वो ग्रोथ हार्मोन्स, आपका थायरोक्सिन सोडियम यानी थायराइड हार्मोन्स, प्लस तीसरा होता है इंसुलिन। ये तीन हार्मोन्स डिसाइड करते हैं कि आपकी height क्या होगी। आ, इसके साथ साथ एक मेटाबॉलिक पार्ट भी है कि जो आप खाते हैं वो आपको कितना लगता है, कितना एब्जॉर्ब होता होता है, उसकी स्पीड क्या है, उससे क्या आपको न्यूट्रिशन मिलता है। तो सबसे पहली बात है कि आपको हार्मोन्स के लेवल पे देखना होगा। यदि आपका थायराइड ठीक है, आपका ग्रोथ हार्मोन्स नॉर्मल है, तो फिर आपको हार्मोनली कुछ नहीं करना है और मोस्ट ऑफ द टाइम आपकी जो height होती है वो नॉर्मल हो जाएगी। ऐसा एक पार्ट है। दूसरा पार्ट है फूड। फूड में इम्पॉर्टेंट है कैल्शियम और प्रोटीन। जो ग्रोइंग चाइल्ड हैं और जो height बढ़ने के लिए जो मुख्य कंटेंट चाहिए वो आपको कैल्शियम चाहिए, प्रोटीन चाहिए, उसके साथ विटामिन बी ट्वेल्व चाहिए, जिंक चाहिए और विटामिन डी चाहिए। यदि ये आपका नॉर्मल है तो आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तीसरी बात आती है exercise. Exercise का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। Exercise regularly आप करेंगे तो आपकी height प्रॉपरली बढ़ेगी और आप अपनी ऑप्टिमम height को आप बिलोंग कर पाएंगे। Exercise से मेरा मतलब है कि आप रनिंग करें, आप जंप करें, आप रस्सी कूदें, आप पीटी करें, आप पेड़ पे लटकें और आप थोड़ा सा स्ट्रेचिंग करें, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज और ताड़ आसन करें। तो ये सब चीज़ें एक्सरसाइज यदि आप इस तरीके से करेंगे तो आप अपनी ऑप्टिमम height को बिलोंग कर पाएंगे। अब इसके बाद आती है कि height कब तक बढ़ती है। देखो, मैक्सिमम height आपकी 21 ईयर तक ही बढ़ती है।
और जो मैक्सिमम height का टाइम है वो तेरह साल से इक्कीस साल के बीच होता है। फीमेल्स की मैक्सिमम height अठारह साल तक बढ़ जाती है और मेल की जो height है मैक्सिमम वो ट्वेंटी वन ईयर तक बढ़ती है। अब अठारह और इक्कीस के बाद भी height बढ़ सकती है एक से तीन सेंटीमीटर, लेकिन ये डिपेंड करेगा कि आप क्या न्यूट्रिशन ले रहे हैं, कितनी एक्सरसाइज कर रहे हैं, प्लस आपको कोई हार्मोनल डेफिशिएंसी तो नहीं है। अब इसको मेडिकली क्लिनिकली कैसे डील करें? देखो, आप अपने लेवल पे इतना कर सकते हैं कि एक थायराइड हार्मोन्स चेक करा लीजिए, एक ग्रोथ हार्मोन्स चेक कर लीजिए, प्लस आप विटामिन डी चेक करा लीजिए। तो यदि ये नॉर्मल है तो आपको फिर और ज़्यादा कुछ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यदि आपकी height रुक गई है, यदि आपकी height बढ़ नहीं रही है कुछ दिन से, आपको पेट पे बहुत ज़्यादा फैट है, आपके हाथ पैर पतले हैं, आपकी ओरल कैविटी यानी दांत अच्छे से नहीं आए हैं, तो ये सब पैरामीटर्स होते हैं। आपकी स्किन ड्राई है, आप वीकनेस फील करते हैं, बॉडी का टेम्परेचर लो रहता है, ब्लड प्रेशर लो रहता है, तो फिर इसमें कुछ हार्मोनल कंट्रीब्यूशन हो सकता है, तो आपको उसको देखना पड़ेगा। वैसे 99% लोगों के अंदर कोई हार्मोनल डेफिशिएंसी नहीं होती है। हाँ, कुछ प्रोटीन कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो सकती है, तो आप अच्छा न्यूट्रिशन लीजिए, मतलब आप दूध पिएं, मिल्क लें, मिल्क प्रोडक्ट लें, आप एग खाएं, आप चना खाएं, आप ड्राई फ्रूट्स में आप अखरोट, बादाम, खजूर खाएं, प्लस रेगुलर एक्सरसाइज करें। और रेगुलर एक्सरसाइज में जो चीज़ मैंने पहले मेंशन की है वो आप शामिल करें, तो आप अपनी ऑप्टिमम height को बिलोंग कर पाएंगे। अब दूसरी बात आती है कि क्या कोई इंजेक्शन होता है height बढ़ाने का? देखो, हार्मोनल इंजेक्शन दिए जा सकते हैं, लेकिन ये specialist के द्वारा ही दिए जाने चाहिए, या तो medicine specialist हों या फिर एंडोक्राइनोलॉजिस्ट हों, यानी हार्मोन्स ग्रंथि वाले जो डॉक्टर होते हैं वो। ग्रोथ हार्मोन्स दिए जा सकते हैं, लेकिन पहले ग्रोथ हार्मोन्स को चेक करना होगा, यदि उसकी डेफिशिएंसी है तो उसे देखना होगा, और ग्रोथ हार्मोन्स को इंजेक्ट ही करना पड़ता है, उसकी कोई टैबलेट अभी अवेलेबल नहीं है। दूसरे लेवल पे क्या कोई आयुर्वेदिक दवाई ऐसी होती है जिससे height बढ़ सकती है? आंसर इज़ कम्प्लीटली नो। ऐसी अभी तक दुनिया में कोई आयुर्वेदिक या एलोपैथिक दवाई नहीं है जो आपकी height बढ़ा सके। लेकिन हाँ, आपको हार्मोनल डेफिशिएंसी है तो उससे पूरा करके आपकी height बढ़ा सकती है, बढ़ाई जा सकती है। आपको यदि प्रोटीन कैल्शियम की डेफिशिएंसी है तो उसको पूरा किया जा सकता है, तो फिर आपकी height बढ़ेगी। यदि आप बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं कर सकते करते हैं तो आप एक्सरसाइज स्टार्ट करिए, उससे भी आपकी height बढ़ेगी। लेकिन मैं आपको क्लियर कट एक गाइडलाइंस देता हूँ कि आप यदि 21 के हैं या आप 18 ईयर की हैं तो फिर आपकी height की बढ़ने की संभावना मिनिमम है, यानी एक से तीन सेंटीमीटर मैक्सिमम बढ़ पाएगी फिर, और वो भी आपको एक्सरसाइज करनी होगी, राइट फूड लेना होगा और आपको अपनी डेफिशिएंसी को भी देखना होगा। तो ये एक वे है height के बारे में। कोई भी दवाई, कोई भी कैप्सूल, कोई भी इंजेक्शन height के लिए, कोई भी स्टेरॉइड, कोई भी ग्रोथ के लिए पाउडर आप खुद से चुनाव ना करें। आप अपने फिजिशियन से मिलें या फिर आप अपने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से मिलें। ये एक राइट तरीका होगा, क्योंकि जो height बढ़ाने की दवाइयाँ हैं वो आयुर्वेदिक हों या वो एलोपैथी हों या होम्योपैथ से हों, उन दवाइयों के अपने साइड इफ़ेक्ट होते हैं और height बढ़ाने वाली दवाइयों से कई बारी हार्मोनल इम्बेलेंस देखा जाता है बॉडी में, यानी आपका मेटाबॉलिक फंक्शन बदल सकता है और आपको दूसरे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो height के लिए इस तरह की कोई दवाई खाना आपके जीवन के लिए खत-, खतरा हो सकता है, तो इस तरह की दवाई आप ना लें। यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो अपने फिजिशियन से मिलें, medicine specialist से मिलें, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से मिलें, और यदि कुछ प्रॉब्लम है आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो हमें व्हाट्सएप मैसेज करें और video के बारे में जैसा भी आपको लगा video अपनी राय ज़रूर दें। Thank you very much and take care yourself.